जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं one group carbon carbon disconnection in carbonyl compounds. और ये शुरू करने से पहले हम लोग देखेंगे कुछ कंडीशंस जो disconnection में हम लोगों को यूज करनी है। In one one carbon disconnection, positive charge is attained to carbonyl carbon and negative charge to other carbon. One one carbon carbon disconnection करते हुए आपको दो फ्रेगमेंट मिलेंगे। जिस फ्रेगमेंट में कार्बोनिल कार्बन होगा वहाँ पे आप उसको पॉजिटिव चार्ज लगाएंगे और दूसरे वाले फ्रेगमेंट के कार्बन पे आप लगाएंगे नेगेटिव चार्ज। तो इस तरह आपको मिल जाएंगे दो सिंथन। Add Cl minus or Br minus to positive synthan and MgBr to negative synthan to get corresponding synthetic equivalents. One one carbon disconnection में मिले हुए सिंथन में आप Cl minus या Br minus add कर सकते हैं। पॉइंट थ्री और फोर जो हैं ये one two carbon carbon disconnection के लिए। तो आइए जानते हैं इन दोनों को। In one two carbon carbon disconnection fragment having carbonyl group possesses negative charges and other positive charges. One two carbon carbon disconnection में आपको ध्यान रखना है कि वो फ्रेगमेंट जिसके अंदर कार्बोनिल ग्रुप लगा होगा उस फ्रेगमेंट के कार्बन को आप देंगे नेगेटिव चार्ज और दूसरे वाले फ्रेगमेंट के कार्बन को देंगे आप positive charge. Add C O O C two H five group to negative part and X minus two positive part to get corresponding synthetic equivalents. One two carbon disconnection के सिंथन में आपको जोड़ना है C O O C two H five negative synthan में और कोई भी हैलोजन सी एल माइनस या बी आर माइनस आप जोड़ सकते हैं पॉजिटिव सिंथन में, जिससे आपको मिल जाएंगे वहां पर सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स। तो आइए अब इन चारों पॉइंट को हम लोग डिफरेंट Carbonyl Compounds में यूज करते हैं। तो आइए अब कुछ प्रैक्टिस करते हैं। ये हमारा टारगेट मॉलिक्यूल हमको दिया हुआ है, इसमें हमको वन वन कार्बन disconnection करना है। आप देख रहे हैं कार्बन कार्बन जो है वो फर्स्ट कार्बन है, तो यहाँ पर आप बॉन्ड ब्रेक करेंगे। बॉन्ड ब्रेक करने के बाद आपको दो सिंथन मिलेंगे। आप पढ़ के आए हैं कि वन वन कार्बन disconnection में वो कार्बन जिस पे कार्बोनिल ग्रुप लगा होता है उसे पॉजिटिव पार्ट और दूसरे वाले फ्रेगमेंट पे आप लगाते हैं नेगेटिव पार्ट। ये आपके सिंथन्स बन गए हैं। और यहाँ पे आपने दूसरा पॉइंट पढ़ा था कि जो आपका कैटायनिक फ्रेगमेंट होगा उसमें आप सी एल माइनस ऐड कर देंगे और दूसरे वाले एनायन फ्रेगमेंट में एनायनिक सिंथन में आप जोड़ देंगे एम जी बी आर। तो ये आपके बन जाएंगे कोरस्पॉन्डिंग सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स। अभी आपने देखा कि वन वन कार्बन disconnection से आपको यहाँ पर सिंथन्स मिले और फिर उसके बाद आपने बनाए सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स। बच्चों यहाँ पर हम लोग इस disconnection में सिंथन वाला पार्ट अगर स्किप करते हैं तो आप डायरेक्टली इसको disconnection को ऐसे भी दिखा सकते हैं, क्योंकि आपको ज़रूरत पड़ेगी सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स दिखाने के लिए और ये स्टेप आपको मिस ही करना पड़ेगा जब आपको कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल मिलेंगे disconnection के लिए। आइए अब लेते हैं suggested synthesis for the given target molecule. ये हमारे सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स जो हमने ऊपर बनाए थे वही लिए हैं बच्चों, और इनकी रिएक्शन से बन जाता है हमारा टारगेट मॉलिक्यूल।
अब एक यहाँ पर नोट है वो भी कर लीजिए। Currently nitriles are used for the synthesis of ketones. आप देखेंगे disconnection में एक अल्टरनेट रूट भी यूज किया जाता है जहाँ पे नाइट्राइल यूज होते हैं कीटोन को बनाने के लिए। तो बच्चों ये है वो सिंथेटिक रूट। यहाँ पे नाइट्राइल का रिएक्शन हम लोग ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से कराते हैं जिससे हमारा इमीन कंपाउंड बनता है, और इस इमीन कंपाउंड का अगर आप एसिडिक हाइड्रोलिसिस कर देते हैं तो आपको मिल जाएगा आपका कीटोन यानी कि टारगेट मॉलिक्यूल। तो आइए अब लेते हैं एक दूसरा एग्जाम्पल। यहाँ पे गिवन टारगेट मॉलिक्यूल के लिए हम लोग करने वाले हैं वन वन कार्बन disconnection. इन इस Carbonyl Compound में disconnection के बाद हमने सिंथन वाला जो रूट है वो यहाँ पे स्किप कर दिया है, छोड़ दिया है, और डायरेक्ट हम आपको ले गए हैं इस कंपाउंड के बनने वाले सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स पे जो हमने आपको दिखाए हैं राइट हैंड साइड पे। यहाँ पे हम लोगों ने एक काम और किया है कि जो नेगेटिव सिंथन बनने वाला था उसमें एम जी बी आर भी जोड़ा था हमने, और आप देख रहे हैं कि हमने यहाँ पे कैडमियम भी जोड़ के एक दूसरा कॉरस्पॉन्डिंग सिंथेटिक इक्विवेलेंट बना लिया है। तो बच्चों ये एक दूसरी पॉसिबिलिटी थी जिसको हमने आपके साथ डिस्कस किया। बच्चों अब लेते हैं हम लोग तीसरा example, one two carbon carbon disconnection in carbonyl compounds. आप जानते हैं कि one two carbon carbon disconnection में जो बॉन्ड टूटेगा वो टूटता है दूसरे बॉन्ड के बाद। अब यहाँ पे बॉन्ड टूटेगा तो आपको दो मिलेंगे सिंथन्स, दो फ्रेगमेंट मिलेंगे। आपको डिस्कस किया था थर्ड और फोर्थ पॉइंट वहां पर कि वो फ्रेगमेंट जिसके अंदर कार्बोनिल ग्रुप होता है वहां पर आप कार्बन पे नेगेटिव चार्ज लगाएंगे और दूसरे फ्रेगमेंट की कार्बन पे आप लगाएंगे पॉजिटिव चार्ज। अब यहाँ पे जो ये नेगेटिव फ्रेगमेंट मिला है इसमें रेजोनेंस होगा और रेजोनेंस होने की वजह से ये कन्वर्ट हो जाता है इनोलेट आयन में। क्लियर हुआ आपको? तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है इस तरह केस में इनोलेट आयन बनता है। और अब हम लोग जाएंगे इसके कोरस्पॉन्डिंग सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स फॉर्मेशन के लिए। तो बच्चों अगर आपको फोर्थ कंडीशन याद है तो वहाँ पे बताया था कि जो आपका कैटायनिक पार्ट होता है उसमें आप कोई भी हैलोजन आयन जोड़ सकते हैं, और जो आपका नेगेटिव फ्रेगमेंट है जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि इनोलेट में कन्वर्ट हो गया है, इस नेगेटिव फ्रेगमेंट में आप ऐड करते हैं C O O C two H five. तो आपने देखा कि यहाँ पे one two carbon carbon disconnection के बाद ये आपके बने हैं सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स।
अब बात करते हैं बच्चों suggested synthesis for the given target molecule after one two carbon disconnection. तो उसके लिए आप जानते हैं कि जो आपने disconnection में सिंथेटिक इक्विवेलेंट आपको मिले हैं उनको आपको सिंपली रिएक्ट करके दिखाना होता है, जिससे आपका मिल जाता है टारगेट मॉलिक्यूल। बच्चों होपफुली ये वीडियो आपको क्लियर हुआ होगा, आप प्रैक्टिस कीजिए, फिर भी कोई डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में हमको लिख सकते हैं।